Hello everyone, welcome to our channel Everyday Life. आज की हमारी साधारण और रोचक जानकारी है difference between soybean and lobia. ये दोनों ही प्रसिद्ध बीन के प्रकार हैं, परंतु दिखने में ये ऊपरी तौर पर एक जैसे लगते हैं, जो कई बार संदेह या कंफ्यूजन पैदा करते हैं। तो चलिए आज इनको जानने का प्रयास किया जाए। आज सबसे पहले सोयाबीन, इसको सोयाबीन के नाम से भी जाना जाता है। इसका वैज्ञानिक नाम Glycine max है, जो मूलतः उत्तरी चीन से है। चीनी लोगों के बीच यह पांच पवित्र अनाजों में से एक है और इन पांच प्रकार के खाद्यान्नों में दो प्रकार के बाजरे जैसे अनाज यानी मिलेट, गेहूं यानी wheat, चावल और बीन्स है। पुरातत्व विभाग के प्रमाणों यानी archaeological evidence से पता चलता है कि चीन में सोई की खेती सन 1100 ईसा पूर्व से हो रही है। सरल शब्दों में कहा जा सकता है कि सोई या सोया चीनी लोगों के जीवन का अभिन्न हिस्सा है। आज सोयाबीन दुनिया भर में प्रचलित हैं। इससे तेल, दूध, tofu, दही और अन्य बहुत से खमीरा उठे हुए उत्पाद बनाए या प्राप्त किए जाते हैं। भारत में भी सोया की बड़ियां बहुत प्रचलित हैं। सोयाबीन protein carbohydrate का मुख्य स्रोत है। इसमें अच्छी मात्रा में रेशा, लोहा, manganese, phosphorus और विटामिन बी भी पाया जाता है। इतने सारे गुणों के होने के बाद भी सोयाबीन एक विवादास्पद या कहें तो कंट्रोवर्शियल बीन्स है, क्योंकि बहुत से शोध इसे कई बीमारियों से जोड़ते हैं। दूसरा, आज बहुत से देशों में जीएमओ सोया भी पैदा किया जाता है। जीएमओ क्या है, कुछ जानने के लिए आप हमारा पिछला वीडियो देख सकते हैं। यहाँ हम एक बात अवश्य साझा करना चाहेंगे, हमारे हिसाब से खान पीन आपके स्थान तथा जलवायु के अनुरूप होना चाहिए, परंतु कभी-कभी अन्य चीज़ों का स्वाद भी लिया जा सकता है, इसलिए भोजन का चुनाव आप अपने हिसाब से करें। इस तरह के सोया को अक्सर हम दाल की तरह ही बनाते हैं। उत्तराखंड में खाया जाने वाला भट्ट भी एक तरह का काला सोयाबीन है। यह हर किराना दुकान में बड़ी आसानी से उपलब्ध है। इसके 500 ग्राम का मूल्य 70 रुपए से शुरू हो जाता है। आज दूसरा है ये लोबिया। यहाँ ये जो काला सा हिस्सा है, इसके कारण इसको ब्लैक आइड पी भी कहा जाता है। इसका वैज्ञानिक नाम विग्ना अनगुइकुलाटा है, जो मूलतः अफ्रीका से है। पुरातन विभाग के प्रमाणों के हिसाब से सन 1200 ईसा पूर्व में Chad घाटी में इसकी खेती आरंभ हुई थी। यह अफ्रीका में बाजरा के साथ उपजाए जाने वाले पहले खाद्यान्नों में से एक था और वहीं से ये भारत और यूनान यानी Greece तक पहुंचा। Turkey, Greece आदि में इसका उपयोग सलाद बनाने में किया जाता है। हमारे यहाँ तो इसको दाल की तरह ही बनाया जाता है। इसमें बहुत अच्छी मात्रा में protein, रेशा, calcium, vitamin B nine, vitamin A पाया जाता है। यह हर किराना दुकान में उपलब्ध है। इसके 500 ग्राम का मूल्य 75 रुपये है। यहाँ आप सोयाबीन और लोबिया को देख सकते हैं। ये ऊपरी तौर पर इनके रंग और आकार के कारण लगभग एक से लगते हैं, परंतु जब आप इनको इस भाग से देखेंगे तो आप इनका भेद कर सकते हैं। ये दोनों ही फलियों से प्राप्त बीज हैं।
जो बीन्स परिवार से हैं, जिसके कारण इनमें फलियों वाला एक विशेष स्वाद और गंध रहती है। आप इनको अच्छे से बंद होने वाले डब्बे में रख नमी, गर्मी और रोशनी से दूर संभाल कर रखें। वैसे तो इन दोनों बीन्स के समाप्त होने की अवधि चार महीने है, परंतु बीन्स तथा अन्य दालों को आप समाप्त होने से पहले ही पका लीजिए, क्योंकि दालें जितनी पुरानी होती जाती हैं उनकी प्राकृतिक नमी समाप्त होती रहती है, जिससे इनको गलने में बहुत अधिक समय लगता है। दालों को बहुत लंबे समय तक स्टोर ना करें। बाजार से सदैव ताज़ी या नए पैकिंग वाली दालें खरीदें। और हम आशा करते हैं कि आज की हमारी सोयाबीन और लोबिया की यह झलक आपकी Everyday Life में ज़रूर उपयोगी रहेगी। Thanks for watching and keep enjoying our everyday life.